नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव पांडे आपके अपने ऑनलाइन संस्था टारगेट विथ Alok में आपका स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, जहां भी होंगे सुरक्षित होंगे और अपनी सेहत का ध्यान रख रहे होंगे। जैसा कि एक खुशी की लहर आपके चेहरे पर अब दौड़ चुकी होगी। एक समय ऐसा था कि वैकेंसी नहीं थी और एक समय ऐसा आ गया है कितनी वैकेंसीज आ गई हैं कि लोग ये सोच रहे हैं किसकी किसकी तैयारी करें। तो इस दुविधा में नहीं, जो आपका मन करे उसी की तैयारी करिए। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे बैच में एक बैच ऑलरेडी संचालित है जिसमें भारी मात्रा में लोग जुड़े हैं। नया बैच का संचालन हो चुका है और जो पहले से पढ़ रहे हैं वो समझिए उनके लगभग 50 से 60 परसेंट कोर्स कंप्लीट हो चुके हैं और वो आपसे 50 से 60 परसेंट आगे हैं। मैं आपको यहाँ डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूं, मैं यही कह रहा हूं, आप जो सोचते हैं कि जिंदगी का अंजाम क्या होगा, आप सोचते रहते हैं ना कि जिंदगी का अंजाम क्या होगा, तो सीना ठोक कर जिंदगी से कहिए कि ये जिंदगी तेरा हर अंजाम मेरा मुकाम होगा और हर मुकाम मेरे पैरों के तले होगा, क्योंकि वो मेरी मेहनत का परिणाम होगा। तो आप जो मेहनत करेंगे वही आपको आगे लेके जाएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे बैच से जुड़ने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको एंट्री TGT PGT जिस सब्जेक्ट से एडमिशन लेना चाहते हैं वो सब्जेक्ट लिखना है और आपको इस नंबर पे WhatsApp कर देना है। बैच से जुड़िए, मेहनत करिए, सफलता पाइए। जो पहले से पढ़ रहे हैं उन्हें पता है कि टॉपिक वाइज उनका प्रैक्टिस कराना, अगर वो प्रैक्टिस में गलती करते हैं तो दूसरे दिन फिर हम लोग लाइव होकर उनको प्रैक्टिस कराते हैं और उनकी तैयारी कराते हैं। उसके साथ साथ आपको बैच से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए या इसके साथ साथ नोट से रिलेटेड या कोई भी समस्या हो तो ये हमारे सहयोगी हैं जो सुबह से शाम आपके लिए फोन लेकर बैठे रहते हैं और आपसे बातें करते रहते हैं। खैर, जैसा कि आप जानते हैं कि इतिहास एक बहुत बड़ा पोर्शन है, एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। ऐसा कहकर मैं आपको डरा रहा हूं, अगर सही कहूं तो मैं ऐसा कहकर आपको डरा रहा हूं। अगर आप सिलेबस देखेंगे अपना तो आपके सिलेबस में इतिहास को अगर संक्षिप्त रूप से देखा जाए तो वो देखा जाता है कि बड़ा छोटा सिलेबस है। कैसे, मैं आपको एक चीज समझाते हैं, जो कि हमने सबसे पहला वीडियो जो हमने दिया था TGT PGT का, उसमें मैंने आपको मूल्यांकन बताया था कि किस साल किस विषय से कितने सवाल आए। प्राचीन भारत से हर साल सबसे ज्यादा सवाल आता है, फिर उसके बाद आधुनिक और मध्य को बराबर देता है, एक दो सवाल आगे पीछे कर देता है। लेकिन ये बहादुरी नहीं है, बहादुरी ये कि वो कौन सा चुनिंदा टॉपिक है जिसको मैं पढ़कर या जिसे मैं खत्म कर कर उससे तीन चार प्रश्न अवश्य कर लूं, क्योंकि पढ़ने का तरीका और पढ़ने का तजुर्बा दोनों आपके पास है, बस हमें आपको गाइड करना है। आपको कुछ नहीं, बस हमें आपको गाइड करना है। और बहुत लोग खुद ही गाइड हो जाते हैं, आगे चलकर मिसगाइड हो जाते हैं और बहुत लोग सफल हो जाते हैं, इस बात को नहीं कहते हैं हम। तो आज की जो हम पोर्शन की शुरुआत करेंगे वो बहुत ही रोमांचक टॉपिक है। और रोमांचक टॉपिक कहने का मतलब ये है कि आप देख लीजिएगा कि हर साल तीन से चार प्रश्न यहां से रहते ही रहते हैं।
चाहे आप जो भी एग्जाम दीजिए, पर अब TGT/PGT के हिसाब से हमें पढ़ना है। तो आज का जो टॉपिक है वो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। बहुत ही लाजवाब टॉपिक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और खास बात यह है कि बहुत बड़ा टॉपिक भी नहीं है। अगर इस टॉपिक की तैयारी किया जाए तो दो से तीन दिन में आराम से, तीन दिन में आराम से ये टॉपिक समाप्त हो जाता है। रीजन क्या है कि आप देखिए, आपको सवाल पूछा जाता है कि सर्वाधिक भागीदारी इसमें किसकी थी, ठीक। आपसे सवाल पूछा जाता है कि कहां पर किसने विद्रोह का नेतृत्व किया। आपसे सवाल पूछा जाता है कहां पर किसने विद्रोह का दमन किया। आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि इतिहासकारों के मत क्या थे और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कौन-कौन सी पुस्तकें थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सुनते ही मन में एक जोश सा जगता है और हम उसे होश से पढ़ने लगते हैं। देखिए, मैंने थोड़ा पढ़ाने के तरीके को बदला है और एकदम हंसी खुशी अब पढ़ना है। मुद्दा यह है कि क्रांति, विद्रोह और आंदोलन में डिफरेंस क्या है, ये सबसे बड़ा सवाल है। हम पढ़ें लेकिन हमें यह नहीं पता कि गांधी ने क्यों आंदोलन किया, क्रांति नहीं की, और देश के जितने भी युवा वर्ग हैं उन्होंने क्रांति किया, आंदोलन क्यों नहीं किया। क्रांति और आंदोलन में बहुत बड़ा डिफरेंस है, छोटा मोटा डिफरेंस नहीं दोस्तों, बहुत बड़ा डिफरेंस है। क्रांति जो होती है वो हिंसक होती है, आंदोलन जो होता है वो अहिंसक होता है। उसके साथ साथ आंदोलन संपूर्ण देश की मांग को ध्यान में रखकर किया जाता है और क्रांति अपनी मांग को ध्यान में रखकर किया जाता है। आंदोलन बड़े पैमाने पर होता है, क्रांति छोटे पैमाने पर होती है। इन तीनों डिफरेंस से आपको बहुत सारी चीजें पता चल गई होंगी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के असफलता का कारण क्या बना। तो असफलता के पहले हम पहले उसकी सफलताओं का डिस्कशन करें। हम भारतवासी हैं और हमने जितने भी अंग्रेजों को कूटा है, मारा है, हम पहले उसकी बात करेंगे। हम असफल केवल अपनी वजह से हो जाते हैं, हमें बाहर वाले कोई असफल नहीं कर सकते, बाकी तो ताव में हम हमेशा रहते हैं। तो जो आज का टॉपिक है वो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। ठीक, ये हुआ था कैनिंग के शासनकाल में। इस समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो था कैनिंग। लॉर्ड मैं नहीं लगाता हूं, वैसे आप लगा सकते हैं इसलिए क्योंकि मैं वो मेरे भगवान नहीं है थोड़ा सा, ठीक है। अब देखिए, किसी से आप पूछिए कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है क्या, तो वो आपसे सीधा यही कहता है सैनिक विद्रोह है। अच्छा, वेरी गुड, सैनिक विद्रोह है, चलिए हम मान लिए आपकी बात को। तो अगर ये सैनिक विद्रोह है तो भाई नाना साहब कौन सी बंदूक चलाने गए थे?
भाई अगर ये सैनिक विद्रोह है तो फिर झांसी की रानी लक्ष्मीबाई कौन सी बंदूक चलाने गई थी? बेगम हजरत महल का क्या रोल है? मौलवी अहमदुल्ला का क्या रोल है? ठीक है, वीर कुंवर सिंह का क्या रोल है? जयदयाल हरदयाल का क्या रोल है? निजाम शाही, उज्जवल शाही, मणि दीना रामदत्त, जिन्होंने अलग अलग स्थानों पर इस आंदोलन का क्या, सॉरी, इस विद्रोह का क्या किया, नेतृत्व किया, तो इनका क्या फायदा है अगर ये सिर्फ एक सैनिक विद्रोह है? कई सारे इतिहासकारों ने अपना अपना मत दिया। इतिहासकारों के मत को हम बृहद रूप से लास्ट में पढ़ेंगे, पुस्तकें और इतिहासकारों के मत को। जैसे सावरकर जी ने कहा कि ये भारतीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया सर्वप्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, ठीक। जैसे अंग्रेजों ने कहा कि ये ईसाइयों के विरुद्ध धर्म युद्ध था, यह मुसलमानों और हिंदुओं का षड्यंत्र था। अरे तुम तो कहोगे ही, कूटे गए हो, तुम तो कहोगे ही कि भाई षड्यंत्र था। हम कहेंगे हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़े। तो अगर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक नॉर्मल सा ये कारण दिया जाए कि भाई यहाँ पर चर्बी युक्त कारतूस आया इसलिए यह विद्रोह हुआ, तो शायद ये सबसे गलत लाइन होगी। गलत लाइन क्यों होगी कि विद्रोह कोई ऐसी चीज नहीं कि हम आज रात में सो रहे हो, सुबह उठे कहे अब हमें विद्रोह करना है भाई, आओ चलो उठो सब उठो। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। हमारे मन में जो असंतोष व्याप्त होता है, हमारे मन में किसी के द्वारा जब हमें पीड़ित किया जाता है तो हम उसे पहले तो पहले ही चांस में मार दें, या तो उसका इंतजार करते हैं, मौका आने देते हैं, मौका आने देते हैं। जब लास्ट में पाप का घड़ा भर जाता है तो उस घड़े को जो पाप किया उसी के ऊपर फोड़ दिया जाता है। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह सिर्फ वो चर्बीयुक्त कारतूस नहीं है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण बहुत शुरू से चला आ रहा था। ये उस समय से चला आ रहा था कि जब बक्सर के युद्ध में मुनरो की सेना की एक टुकड़ी जाकर मीर कासिम की सेना के साथ मिल गई। क्यों? क्योंकि वो भारत है, हम भारतवासी हैं, हम कितना भी कहीं रह लें, हम अपने, जब हमारे देश की बात आएगी, हमारे धर्म की बात आएगी, हमारे परिवार की बात आएगी, तो हम जरूर उस समय खड़े हो जाएँगे, चाहे सामने वाला हमारा दुश्मन ही क्यों ना हो, हम उसके समर्थन में खड़े हो जाएँगे। इसके साथ साथ क्या हुआ कि भाई वेलेजली आए, ठीक है, इसका जैसे कारण है, राजनीतिक कारण है, राजनीतिक सामाजिक कारण है, आर्थिक कारण है, ठीक है, धार्मिक कारण है, सैनिक कारण है, कई सारे कारण हैं। तो अलग-अलग कारणों की या तो अलग-अलग व्याख्या की जाए या तो सभी कारणों की व्याख्या एक साथ की जाए, दोनों चीजें हम अप्लाई कर सकते हैं। क्या हुआ कि इसकी जो शुरुआत हुई, जो लोगों में असंतोष व्याप्त होने की, वो वेलेजली के सहायक संधि से देखी गई। और भी हैं, बता रहे हैं आपको। वेलेजली की सहायक संधि क्या है? जो ये अंग्रेजों के अंदर एक लालसा थी, एक भावना थी कि हम संपूर्ण भारत पर शासन करें या हम संपूर्ण भारत पर अपने साम्राज्यवाद का विस्तार करें, इसी को पूरा करने के लिए वेलेजली ने लाया सहायक संधि। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारणों की हम बात कर रहे हैं, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो कारण है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, पूछा जाता है सवाल, ठीक है, कारण है। तो जो पहला कारण है, जो पहला कारण है वो है वेलेजली की सहायक संधि। वेलेजली की सहायक संधि क्या थी? वेलेजली की सहायक संधि ये थी कि ये क्या करता था कि जैसे जो छोटे-छोटे राज्य होते थे, छोटे-छोटे प्रांत होते थे, वहां के जब रजवाड़ों के अंदर क्षमता नहीं होती थी कि वो किसी से लड़ सके, तो उनको ये अपने क्या करता था, सहायक संधि करने पे मजबूर कर देता था कि भाई आप चलो मेरे साथ संधि कर लो और मैं आपकी सहायता करूंगा। लेकिन ऐसा नहीं था, ये बहुत ही ज्यादा मतलब उस टाइप का था, ये केवल साम्राज्य का विस्तार चाहता था। और इस सहायक संधि के तहत सर्वप्रथम जिस राज्य का विलय हुआ वो राज्य था हैदराबाद, फिर था मैसूर, अलग-अलग राज्य थे। तो अगर हम आपको एक बढ़िया सा ट्रिक में बता दें कि सहायक संधि के साथ कौन-कौन से राज्य का विलय हुआ तो मजा आ जाएगा, क्योंकि ये देखिए यहां पर मैं सहायक संधि नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूं, यहां पर मैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण आपसे एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो सहायक संधि के तहत मिलने वाले जो राज्य थे उनका एक बहुत अच्छा सा, ये वेलेजली जो था गुस्से में था, एक दिन उठा गुस्से में, कहा कि हम क्या है कि हम ताप में, ताप माने गुस्सा, हम ताप में भोसले और सिंधिया को जोर जोर से मारेंगे। किसने कहा? वेलेजली ने। वेलेजली ने कहा हम ताप में, ताप माने गुस्सा, हम ताप में भोसले और सिंधिया को, और सिंधिया को जोर जोर से मारेंगे, ऐसा इसने कहा था वेलेजली गुस्से में। पता नहीं कैसे लोगों की हिम्मत हो जाती है। ये राज्य हैं जिन्होंने सहायक संधि स्वीकार किया क्रम से। हा से सबसे पहला जो राज्य था जिसने स्वीकार किया वो था हैदराबाद, मा से मैसूर, ता से तंजौर, आ की मात्रा है ना अवध, पा से पेशवा, फिर भोसले फिर सिंधिया, फिर जोधपुर, फिर जयपुर, फिर मछेंद्री। ये क्रम से है सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज, क्योंकि वेलेजली सहायक संधि लाया था अंग्रेजों के साम्राज्य विस्तार के लिए, और उसने साम्राज्य विस्तार के लिए कहा कि हम ताप में, हम गुस्से में आकर, भाई मैं नहीं कह रहा हूं, नहीं तो कल को कोई बाहर पेशवा भोसले मिले हमारा हमारा ही मुंह लाल पीला कर दे, नहीं ऐसा नहीं। इसने कहा वेलेजली ने कि हम ताप में भोसले और सिंधिया को जोर जोर से मारेंगे। तो ये क्रम है सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों की। सबसे पहला हैदराबाद, ठीक है, सबसे पहला हैदराबाद, फिर मैसूर, फिर तंजौर, फिर अवध, फिर पेशवा, फिर भोसले, फिर सिंधिया, ठीक है, फिर जोधपुर, फिर जयपुर, फिर मछेंद्री, ठीक। ये क्रम कौन से हैं? सहायक संधि स्वीकार करने वाले। तो आइए, ये मैंने आपको ऐसे ट्रिक में याद करवा दिया, थोड़ा सा तरीका बदलना पड़ता है, ठीक है, जब ज्यादा पढ़ना पड़ता है। तो जो सबसे पहला कारण आया वो आया वेलेजली की सहायक संधि, जिसके तहत कई सारे राज्यों में क्या हुआ, असंतोष व्याप्त हो गया। भाई गुस्सा हो गए, पहले तो मीठा मीठा बोले और उसके बाद धोखा देकर चले गए, तो फिर वही इंतकाम देखेगी, तो इंतकाम लास्ट में वेलेजली का, जो वेलेजली के ने काम किया, इसका इंतकाम अठारह सत्तावन का विद्रोह हुआ। दूसरा कारण, राजनीतिक कारण की पहले बात कर रहे हैं, ठीक है, क्रम से, उतना बड़ा बड़ा नहीं लिखना है आपको, टिक करना है, be a smart guy not a dumb. दूसरा क्या हुआ कि जब डलहौजी आया, डलहौजी ने क्या कहा कि भाई देखो, डलहौजी बहुत कमीना टाइप का था, उसने इतनी नीतियां बनाई, इतनी नीतियां बनाई, पता नहीं वो कौन सा जहर खा के आया था कि हमने उसके साथ क्या कर दिया था कि लगता है कोई मतलब क्या कर दिया था उसके साथ कि वो मतलब पूरा का पूरा हमारे ही खिलाफ कानून बनाया। तो डलहौजी की एक नीति आई, सबसे पहली नीति थी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, जिसको राज्य हड़प या गोद हड़प नीति कहा गया। कौन सी? राज्य हड़प या गोद हड़प नीति। तो अगला जो राजनीतिक कारण था वो था डलहौजी का, डलहौजी का राज्य हड़प या गोद हड़प नीति। भाई इसके तहत क्या हुआ, इसने कहा कि भाई कोई भी दत्तक पुत्र शासन नहीं कर सकता है। अच्छा, मतलब तुम्हारा राज है, हाँ, अब क्या करोगे भाई, राज तो था ही उस समय। इसने कहा कि अगर किसी ने भी किसी संतान को गोद ली है तो भाई वो शासन नहीं कर पाएगा और उसके पेंशन को समाप्त कर दिया जाएगा। क्योंकि जब अकबर द्वितीय अंग्रेजों के संरक्षण में गद्दी पर बैठा, जो मुगल बादशाह था, तो उसके बाद से लोगों को पेंशन दिया जाने लगा, ठीक है। तो क्योंकि फिर पेंशन जब दिया जाने लगा तो क्या हुआ कि उन पर अंग्रेजी शासन हो गया। एकदम कहना समझिए। तो जो नाना साहब थे वो पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। दत्तक माने गोद ली हुई संतान। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का पुत्र जो था वो भी दत्तक पुत्र था, बेगम हजरत महल का भी था। तो भाई जब आपने कहा कि गोद ली हुई संतान शासन नहीं कर सकती है तो हम मर जाएंगे तो हमारी गद्दी कौन संभालेगा? तो उसने कहा तुम टेंशन ना लो, वो राज्य मेरे में विलय हो जाएगा ऑटोमेटिक। भाई सब में असंतोष जग गया। अगर इस विद्रोह में अगर पेशवा आए हैं, नाना साहब आए हैं, <clears throat> लक्ष्मीबाई आई हैं, बेगम हजरत महल आई हैं, तो ये लोग क्यों आए? क्योंकि इसने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स या राज हड़प या गोद हड़प नीति लाई, और इसके तहत विलय होने वाला जो सर्वप्रथम राज्य था वो था सतारा। कई सारे राज्यों का विलय हुआ, उसके लिए मैंने एक बहुत बढ़िया ट्रिक बनाया है। समझ देखिए इतिहास बड़ा क्यों हो जाता है पता है? जब अलग अलग जगह अलग अलग चीजों को पढ़ाया जाता है। भाई जब हम यहाँ वेलेजली का डिस्कशन कर रहे हैं तो वेलेजली के राज्यों का भी डिस्कशन कर लें, डलहौजी का डिस्कशन कर रहे हैं तो डलहौजी का भी डिस्कशन कर लेते हैं। तो इसके साथ मैंने एक बहुत अच्छा वो बनाया, क्या बनाया? फॉर्मूला, सेम इसी तरह। कल गए थे हम ऐसे ही एक पार्टी में, तो कुछ लोग सजे उजे थे, पुरुष भी सस्ते हैं, मैं प-, प-, मतलब देखा हूं, लेकिन पुरुष भी सस्ते हैं। तो एक भाई साहब अजीब टाइप का कुर्ता पहने थे, मतलब नीचे फैला हुआ था, तो वो उनको देखकर मुझे फीलिंग ऐसी आ रही थी कि भाई तुमने पहना ही क्यों है। उसको पहने और एकदम सज धज के चल रहे थे, और गर्मी थी, बार बार ऐसे कर रहे थे उलझन में, अरे यार बहुत उलझन हो रही है, ऐसा कपड़ा मैंने पहन लिया है। तो सज धज के उलझन में थे, ठीक, सज धज के कौन था, उलझन में थे। तो जो अगला है, सज के सब उलझन में थे। अरे भाई अब गर्मी में ज्यादा फैशन करोगे तो क्या होगा, उलझन नहीं लगेगी, पसीना का बाढ़ खुल जाएगा जगह जगह से। अब उस समय शादी बारात में कैसे तो है नहीं कोई बंदर की तरह खजवाने लगोगे, होता नहीं। तो ये सज के सब उलझन में, ये पता है क्या है, ये वो राज्य है जिसका विलय किसके द्वारा किया गया है, बिल्कुल सही, जिसका विलय डलहौजी के द्वारा किया गया है राज्य हड़प या गोद हड़प नीति के तहत। तो सा से क्रम से बता रहे हैं, सतारा, जा से जैतपुर, का से कोई मतलब नहीं है, सा से संभलपुर, बा से बघाट, ऊ से उदयपुर, झा से झांसी और ना से नागपुर। ये कुछ राज्य हैं जिनका विलय क्या कहते हैं, डलहौजी ने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स या राज्य हड़प या गोद हड़प नीति के तहत किया। ठीक, सच के सब उलझन में याद रखेंगे तो आपको राज्यों का कभी डेट पूछ लिया या क्रम पूछ लिया आप कर लेंगे, और ये सहायक संधि वाले हैं। ठीक, अब देखिए तो दूसरा कारण हो गया कि डलहौजी की राज्य हड़प या गोद हड़प नीति। तीसरा क्या कारण था? तीसरा तो एकदम मुगल शासकों के एकदम सम्मान पे लग गया भाई। तीसरा कारण क्या हुआ कि बहादुर शाह प्रथम का पहले अंग्रेजों ने अपमान किया, जो कि मुगल बादशाह थे। एमरस्ट जो था वो अकबर द्वितीय के बराबरी पर बैठा। भाई 1556 से लेकर अभी तक 300 साल तक जो राजा थे, तुम अपने आप को उनसे कंपेयर कर रहे हो। भाई अगर आप ही अपने पिता के बराबरी स्तर पर बैठे और कहें और पिताजी कैसे हैं, तो पिताजी तो खून खौलेगा ही खौलेगा आपका, अगर पिताजी मजबूर हैं तो। अब भले आप अगर आजाद शत्रु हो गए, भाला खोज दिए तो वो अलग मुद्दा है। लेकिन क्या हुआ कि जब अंग्रेज जो थे उन्होंने अपनी बराबरी किससे करने लगी? बिल्कुल सही, मुगल शासकों से। एलन बरो ने तो क्या किया, एलन बरो ने तो मुगल शासकों का नाम जो था वो सिक्कों पर लिखवाना बंद कर दिया और पेंशन भी बंद कर दी। इतने से नहीं माने, हाई जो था कहां गया डलहौजी। डलहौजी ने कहा ए बेटा तुम लोग लाल किला छोड़ो, निकल लो कुतुब मीनार में, अब हट जाओ यहां से। उसने तो डलहौजी ने तो बहादुर शाह जफर को कहा कि तुम लाल किला ही छोड़ दो और निकल लो कुतुब मीनार पे जाके एकदम सूली पे चढ़ो। तो बहादुर शाह कहा उस पर चढ़ेंगे कि गिर के मर जाएंगे भाई, वैसे हम अस्सी साल के हैं। तो सबसे बड़ी दिक्कत क्या हुई कि जो मुगल शासक जो भारत पे एक अपनी लंबे वर्षों तक सत्ता स्थापित किए, बहुत लंबा उनका साम्राज्यवाद था, उस पर भी हस्तक्षेप करने की शुरुआत किसने कर दी? अंग्रेजों ने। और जब उनको उनके क्या कहते हैं, जब उनको उनके पदों से हटाया गया, उनके अधिकारों को समाप्त किया गया, उनके पेंशन को समाप्त किया गया, डलहौजी ने कहा कि भाई आप लाल किले को छोड़कर कुतुब मीनार में जाके रहिए, तो सम्मान में तो लगना ही लगना था। तो इनको ये नहीं पता था कि ये जो मैं कर रहा हूं वो आगे आने वाले जो गवर्नर जनरल हैं उनको तो अच्छे से ये लोग बताएंगे। तो अगला जो कारण था, डलहौजी ने बहादुर शाह जफर को लाल किला छोड़कर कुतुब मीनार में रहने को कहा।
इसके साथ साथ हमने बताया कि पेंशन भी समाप्त कर दिया, तमाम चीजें किसने किया था, डलहौजी ने। अब क्या हुआ, डलहौजी का इससे भी मन नहीं भरा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कृषकों की और जागीरदारों की भागीदारी बहुत ज्यादा थी। ठीक, ऐसा बात क्या है कि जब इतिहास के जो दस्तावेज थे, जब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन होने लगा तो लोगों ने डर कर क्या किया कि दस्तावेजों को जला दिया। फिर धीरे-धीरे लोगों ने तमाम साहित्यिक स्रोत निकाले, साहित्यिक साक्ष्य निकाले, जहां से उन्होंने धीरे-धीरे चीजों को क्या करना चालू किया, खोजना चालू किया। क्या हुआ था कि अठारह सौ चौवन में, ठीक है, बंबई में 1832 के एक्ट के तहत डलहौजी ने इनाम कमीशन का गठन किया या इनाम आयोग का। इनाम आयोग क्या था? ये ऐसे जागीरदार या जमींदार थे जिनको भूमि इनाम में मिली थी या जिस पर उन्होंने कब्जा किया था, उनको उनकी भूमि से बेदखल कर दिया गया। और कहा जाता है कि इनाम कमीशन के तहत लगभग बीस हजार जागीरदारों को उनकी भूमि से क्या कर दिया गया, निष्कासित कर दिया गया। कहा कि भैया जो तुम्हें इनाम में मिला है वो भी मेरा है, तो तुम सीधा क्यों नहीं कह देते डलहौजी कि भाई पूरा भारत तुम्हारा है, और एक बार अब आकर कहो ऐसा कूटे जाओगे कि तुमको अपने देश में भी आश्रय नहीं मिलेगा, जाने दीजिए प्रकोप लग जाता है। तो डलहौजी ने क्या किया कि 1832 एक्ट के तहत बंबई में अठारह सौ चौवन में इनाम कमीशन का गठन किया, जिसके तहत जागीरदारों से उनकी भूमि को छीन लिया गया और कृषकों को भी उनकी भूमि से बेदखल कर दिया गया और वो सड़क पर आ गए। इसीलिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जागीरदारों और कृषकों की भी जो थी वो बहुत ही बड़ी बड़े पैमाने पर एक अहम भूमिका थी। तो जो अगला कारण था, ये सब कारण है दोस्तों, बस मैं आपके दिमाग में बैठा रहा हूं, काफी सी जिंदगी में सत्तावन क्रांति भूलिए मत। इसके बाद क्या हुआ कि अठारह सौ चौवन ईस्वी में डलहौजी ने 1832 अधिनियम के तहत, या इतना बड़ा का लिखना है, एक्ट के तहत के तहत बंबई में इनाम आयोग का गठन किया, जिसके तहत बीस हजार जागीरदारों को उनकी भूमि से बेदखल कर दिया गया। देखिए भाई, मैं ऐसे ही पढ़ाता हूं क्लास में भी, हैंड रिटन नोट्स ऐसे ही, क्योंकि देखिए वो पीडीएफ ओडीएफ वाला सिस्टम अपना नहीं है, मतलब नोट्स मिलते हैं लेकिन ये सब सिस्टम ऐसा नहीं है कि आप कभी कभार क्या होता है कि नोट्स में कभी कभार कुछ मिस्टेक हो जाती हैं, ऐसी बात नहीं, हर ह्यूमैनिटी नेचर है। पर जब मैं बोर्ड पे पढ़ाता हूं और जब आप लिखेंगे, आप एक बार चीजों को समझेंगे, एक बार चीजों को लिखेंगे, तो आपके अंदर ऑटोमेटिक वो बैठ जाता है। और मुझे ये सबसे बेस्ट तरीका लगता है कि समझाना, लिखना, और आप खुद लिखिए, मेरे साथ नोट्स बनाएंगे। अब आप खुद समझिए कि आप मार्केट गया, मार्केट मार्केट से हाँ इतनी मोटी मोटी पुस्तक किताब खरीद के लाए और आपने किताबों को देखकर नोट्स बनाया, और यहाँ किताब रखा, यहाँ पर नोट्स रखा, अगर दोनों में आग लग गई तो सबसे पहले आप किताब नहीं बचाते हैं, नोट्स बचाते हैं, क्योंकि किताब तो फिर खरीद लेंगे, जो नोट्स मेहनत से बनाए वो कहां से मिलेगा। इसीलिए जिस चीज पर हम मेहनत करते हैं उस चीज की हम कदर समझते हैं, और इसीलिए वो चीज हम अच्छे से तैयार करते हैं। तो इसीलिए आप नोट्स बनाइएगा, समय बहुत है, तैयारी हो जाएगी। तो ये क्या हुआ कि भाई इसने क्या किया कि बीस हजार जागीरदारों को क्या किया, भूमि से बेदखल कर दिया। तो भाई जागीरदार और किसान भी गुस्से में, ठीक। मुगल बादशाह तो पहले प्रकोप में ही थे, ठीक है। इसके साथ साथ वो लोग गुस्से में थे जिन्होंने गोद ली हुई संतान थी और उसने कहा गद्दी पर नहीं बैठेंगे। और सहायक संधि के तहत जिन राज्यों के साथ बुराई की गई वो गुस्से में थे। अब इतने से भी पेट नहीं भरा था इनका। आगे देखिए, सर सैयद अहमद खां जी ने एक किताब लिखी अठारह सत्तावन के विद्रोह पे, असबाब बगावत हिंद। असबाब बगावत हिंद में उन्होंने ये कहा कि जो सबसे बड़ा कारण बना, ठीक, तात्कालिक नहीं, सबसे बड़ा, दोनों वर्ड में डिफरेंस है, जो सबसे बड़ा कारण बना कि ये ये बना कि जो सैनिक थे उनको सूबेदार से ऊंचे पदों पर रखा ही नहीं जाता था, भारतीय सैनिक को, और उनके साथ भेदभाव किया जाता था, उनको काला कहा जाता था। बड़ा दुख लगता है ये सुनकर कि काला कहा जाता था। हमें यह नहीं समझ में आता है कि अरे अंग्रेज भाई, अंग्रेज, ये अंग्रेजों के लिए है जो हमें काले कहते हैं, हमारे यहाँ सफेद सुअर भी पाई जाती है, समझ रहे हैं आप, ठीक है। तो गोरे पे घमंड ना करिए, काले हैं तो क्या हुआ, हम दिलवाले हैं, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो सैनिक थे, सात रुपया उनको वेतन मिलता था मासिक, उसके साथ साथ भाई उनको जो था क्या कहते हैं, सूबेदार से ऊंचे पदों पर नहीं रखा जाता था, गंदा गंदा खाना दिया जाता था, उनके साथ नस्ल और रंग का भेदभाव किया जाता था, जिसकी वजह से सैनिकों में भी क्या था, थोड़ा बहुत, अभी थोड़ा ही बहुत है, जिसके कारण सैनिकों में भी क्या था, थोड़ा बहुत असंतोष था। तो ये जो कारण है ये सैनिक कारण में नहीं जाएगा, सैनिक कारण अलग है। सैनिक कारण में किस किस रेजिमेंट ने विद्रोह किया उसकी बात करेंगे। ये भी सामाजिक कारण में जाएगा, क्योंकि किसी के साथ भेदभाव करना, किसी की नस्ल के साथ भेदभाव करना, किसी के रंग के साथ भेदभाव करना, ये सामाजिक कारण होता है, ठीक है। तो अंग्रेजों ने भारतीय सैनिकों को भारतीय सैनिकों को मात्र सात रुपए वेतन पे रखा था। और सूबेदार से उच्च पद पर कोई भी भारतीय नहीं थे। ठीक, बाकी नस्ल और खान पान में इन्होंने क्या किया, हमारे साथ भेदभाव किया। यह था राजनीतिक और सामाजिक कारण जो अठारह सत्तावन के विद्रोह में एक अपना पहला इंपैक्ट किया। दूसरा हुआ आर्थिक कारण। आर्थिक कारण में क्या हुआ कि पहली बात तो इनाम कमीशन से क्या हुआ कि किसानों और जागीरदारों को उनकी भूमि से बेदखल कर दिया गया। उसके साथ साथ क्या हुआ कि क्या कहते हैं, जो ढाका था जिसे भारत का मैनचेस्टर कहते थे, ठीक है, जिसका मतलब जिसको भारत का मैनचेस्टर कहते थे सूती वस्त्र का ढाका को, वो खत्म हो गया। सूरत जो था वो बदसूरत हो गया। लेकिन किसका रीजन क्या था पता है आपको? इसका रीजन ये था कि जो टटकर नीति थी जिसके तहत क्या था कि जो भारतीय बाजार थे वो अंग्रेजी सामानों से एकदम भरे पड़े थे, क्योंकि उनके जो सामान होते थे वो सस्ते होते थे, मशीन से बनाए जाते थे। और उन्होंने क्या किया था कि अपने लिए जो कर लगाया था वो 3.5 परसेंट था। हमारे लिए जो उन्होंने कर लगाया वो 25 परसेंट, सत्तर परसेंट, यहाँ तक रेशम कपड़ों पर 90 प्रतिशत तक उन्होंने टैक्स लगाया। अरे भाई, अगर 10 रुपए की चीज पर आप 90 रुपए का कर लगा रहे हैं, 90 पैसे का कर लगा रहे हैं, तो भाई को सॉरी नौ, नौ रुपए का कर लगा रहे हैं, तो कौन 19 रुपए में खरीदेगा? इसके साथ क्या हुआ कि जो हस्तशिल्प उद्योग था, ठीक है, जो कृषक विभाग थे, उसके साथ साथ जो हस्त कुठार थे, ये सब क्या हुआ, अंग्रेजों से नाराज हो गए। और इसी समय हमारे क्या कहते हैं नौरोजी साहब ने इसी बात पर धन निष्कासन का सिद्धांत दिया था, ठीक, डाउन फिल्ट्रेशन थ्योरी, इसी पे कि किस प्रकार अंग्रेज जो है वो जो भारतीय सामान है उनको उनकी कीमतों को बढ़ाते हैं, उनके चुंगी कर को बढ़ाते हैं और अपने सामान की चुंगी कर को क्या करते हैं, कम करते हैं। तो ये था आर्थिक कारण। तो इसको ऐसे लिख लेते हैं, ये उतना महत्वपूर्ण रोल नहीं प्ले किया था, तो ऐसे में लिख देता हूं, आर्थिक कारण यह था कि भारतीय वस्तुओं पर कर की वृद्धि। ठीक, अब आते हैं सबसे बड़ा धार्मिक कारण। थ्री, वो देखें कौन सा मूवी, अरे यार आमिर खान वाली याद नहीं यार, आमिर खान उसका शर्मा वाली, पता नहीं कोई मूवी थी। ठीक है, हमारे देश में आप कुछ भी कर दीजिए, हमें मार दीजिए, हमें काट दीजिए, हमें बेच दीजिए, हम सह लेंगे, पर अगर हमारे धर्म में आप जरा सा भी हस्तक्षेप करेंगे, जरा सा भी, इत्तू सा, तो हम इतना बड़ा भाला, त्रिशूल, लाठी सब आपको क्या कहते हैं, एकदम आपके मुंह में घुसेड़ देंगे। तो भारत में आप कुछ भी कर सकते हैं, पर धर्म का मुद्दा बनाकर या धर्म को आहत कर कर आप कभी शासन नहीं कर सकते। और अंग्रेजों की ये सबसे बड़ी गलती हो गई। इतने जो किए तो शायद इससे इतना बड़ा विद्रोह नहीं होता, वो हमारे धर्म में हस्तक्षेप किए। जैसे वो हिंदुओं को बर्बर मानते थे और मुस्लिमों को निरंकुश मानते थे। ठीक, उनका यह कहना था कि हिंदू हिंदू ऐसे ही लुंज पुंज टाइप के हैं और मुस्लिम जो है मार काट करते हैं। चलो ठीक है भाई, तुमने कह दिया, हमने सुन लिया, कोई दिक्कत नहीं। आप सती प्रथा पर अंत, देखिए इनकी जो नीतियां हैं जो बता रहा हूं, जैसे सती प्रथा का अंत, दास प्रथा का अंत, नरबलि प्रथा का अंत, कन्या हत्या का अंत, विधवा पुनर्विवाह, ये तमाम चीजें इनकी नीतियां अंग्रेजों की अच्छी थी, नो डाउट अच्छी थी, पर ये हमारे लिए भी एक कारण बनी, क्योंकि हमारी जो संस्कृति है उसको हम अगर उस पर कोई उंगली उठाता है, हाथ करता है तो बुरा लगता है। ये नीतियां अगर आज की डेट से पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अंग्रेजों के द्वारा ये नीतियां बहुत अच्छी थी जो उन्होंने बनाई, लेकिन उस समय लोग रूढ़िवादी ज्यादा थे, लोग अपने धर्म को ज्यादा मानते थे, तो इसीलिए उनके लिए ये भी एक कारण बना कि जो अंग्रेजों के द्वारा सती प्रथा का अंत कर दिया गया, ठीक है, दास प्रथा का अंत कर दिया गया, नरबलि हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया, कन्या हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया, विधवा पुनर्विवाह लाया गया, ठीक है। तो ये सब चीजें क्या था कि अंग्रेज, हिंदुओं और मुसलमानों को ये लगा कि ये हमारे धर्म में क्या कर रहे हैं, चोट लगा रहे हैं, जो हमारी संस्कृति शुरू से चली आ रही है उसको ये परिवर्तन करने का प्रयास कर रहे हैं। पर ये ठीक है, ये अच्छे कारण है, इसलिए इस पर हम बात नहीं कर सकते। ये, ये कुछ वर्गों का और कुछ लोगों का ये मानना था कि ये चीजें गलत हैं, पर हम ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ये कारण लिखेंगे तो शायद मैं उनका समर्थन करूंगा जो इस नीतियों का समर्थन नहीं करते हैं। इसीलिए कभी कभार जब आप टीचर बनेंगे, कभी आप प्रोफेसर बनेंगे, एचओडी बनेंगे, तो आपके वर्ड, आपके सेंटेंस भी इस प्रकार होने चाहिए। अगर अभी ये कारण मैं लिख दूंगा तो ये होगा कि मैं भी समर्थन करता हूं सती प्रथा का, मैं भी समर्थन करता हूं शिशु हत्या निषेध का। नहीं, ये उनकी नीतियां अच्छी थी, लेकिन कुछ एक वर्ग थे, मुस्लिम भाइयों के वर्ग, हिंदुओं के वर्ग, जो इसको भी अपने धर्म पर क्या माने, आहत माने।
इसको हटाइए। धार्मिक कारण में जो सबसे बड़ा कारण हुआ कि वो क्या हुआ कि 1813 में यह चीज अलाउ कर दिया गया कि भारत में ईसाई मिशनरी आते रहिए। भारत में 1813 में खूब भर भर के ईसाई मिशनरी आए, ट्रक में भर भर के, जैसे डीजे वाले बाबू में बादशाह ट्रक में भर भर के लेके जाता है, वैसे आए। आए तो ये ईसाई मिशनरी आए और भारत में क्या किए, ईसाई धर्म का प्रचार किए, लोगों को ईसाई धर्म की तरफ परिवर्तित किए। यही नहीं, हाउस ऑफ कॉमन्स में क्या था, मेजलिस था। मेजलिस जो था हाउस ऑफ कॉमन्स में उसने एक बात कही और बहुत गलत बात कही। उसने कहा कि परमात्मा ने हिंदुस्तानों को अंग्रेजों के हाथों में इसलिए दे दिया ताकि उत्तर से लेकर दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक सब यहां पर ईसाई धर्म को अपना लें। हलवा है हा? अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी धर्म के परिवर्तन पर रोक लगा दिया। हलवा है, ऐसे अपना लें। और जो सबसे पुराना हमारा शैव धर्म चला आ रहा है, हाँ, दस लाख ईसा पूर्व से हमारा जो शैव धर्म है वो किसी का मायने नहीं रखता। अरे ठीक है मजलिस जी, आप उस समय किए थे और आज आप ही के देश के लोग आकर हमारे यहाँ इस्कॉन मंदिर बनाते हैं और हरे राम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण करते हैं। आप जो जैसा करेगा वैसा भरेगा। आप हमें उस समय ऐसा कहे, हम तो कुछ कह ही नहीं रहे हैं, तब भी आप लोग आकर हमारे धर्म को अपना रहे हैं। हम क्या करें, इट्स नॉट माय मिस्टेक. तो गलती कर दिया था मजलिस ने। मजलिस ने क्या किया कि ये हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा कि परमात्मा ने इसलिए हिंदुस्तान को अंग्रेजों के हाथ में दिया कि संपूर्ण भारत में, संपूर्ण हिंदुस्तान में ईसाई धर्म फैल जाए या ईसाई धर्म का पताका फैल जाए। बढ़िया है, कारण बना लिए ना अठारह सत्तावन के विद्रोह का। तो जो अगला कारण था वो था, देखिए दोस्तों, किसी भी टॉपिक को इतने अच्छे से पढ़ लीजिए कि दोबारा पढ़ने की आवश्यकता ना हो, मेरा यही मानना है। अब दस बार पढ़ने से महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम बादल नहीं होगा, वो चेतक ही रहेगा। समय लेकर पढ़िए, लेकिन अच्छे से पढ़िए, और आप जिस विषय की तैयारी कर रहे हैं उसको तो और अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो 1813 में भारत में ईसाई मिशनरी आना प्रारंभ हो गए और मैंजिलस ने हाउस ऑफ कॉमन्स में यह कहा था कि परमात्मा ने हिंदुस्तान को अंग्रेजों के हाथ में इसलिए दिया ताकि संपूर्ण हिंदुस्तान में ईसाई धर्म का पताका लहरा सके। चलो कोई बात नहीं, कहा तो कहा। लेकिन जानते हैं दोस्तों, एक बात ये भी फैक्ट है कि भारत में जो ईसाई धर्म आया प्रचार करने के लिए, इनका काफी प्रभाव पड़ा। प्रभाव इनका दोस्तों इस प्रकार पड़ा कि अठारह सौ अठारह में क्या हुआ कि अकाल के समय कई सारे, अकाल के समय कई सारे भारतीय जो थे वो ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए। ये लोभ देते थे, लालच देते थे कि तुम मेरे धर्म में आओ, तुम्हें उच्च पद मिलेंगे, तुम्हें इंग्लैंड जाने में राहत होगी, ये तुम्हें पैसे दिए जाएंगे। ईसाई धर्म में अभी भी है ये चीजें हैं। जैसे सिख धर्म में आप देखिए, जितने भी बड़े बड़े लोग हैं वो देखिए, आप जाएंगे आप गुरुद्वारा तो आपका जूता उठाते हैं, आपके जूठे बर्तन धोते हैं, आपके लिए लंगर लगवाते हैं। तो कुछ धर्मों में ये चीजें हैं, मैं किसी धर्म को आहत नहीं कर रहा हूं। तो क्या हुआ, अठारह में जब भारत में अकाल पड़ा था तो उस समय कई सारे भारतीय थे जो ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए थे। ठीक है, तो बहुत ज्यादा इनका प्रभाव दक्षिण भारत पे पड़ा। ठीक है, कुछ हिस्सा इनका क्या कहते हैं ये मध्य भारत पे भी आया, तो कई लोग ईसाई धर्म में परिवर्तित हुए। पर ठीक है, फिर अंग्रेजों ने एक गलती की, अगला धर्म से इन्होंने किया। डलहौजी ने क्या किया कि 1850 में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम लाया। अब धार्मिक अयोग्यता अधिनियम क्या है? धार्मिक अयोग्यता अधिनियम के तहत इसने क्या किया कि जो मस्जिद और मंदिर थे उन पर इसने कर लगा दिए, वहां से पैसे लेने लगा। तो धार्मिक अयोग्यता अधिनियम यह है कि पहली बात तो भाई आप वही काम कर रहे हैं जो फिरोज शाह तुगलक ने किया था, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था, आप वही काम फिर से कर रहे हैं। तो अठारह में क्या हुआ, 1850 में धार्मिक अयोग्यता अधिनियम या इसको लेक्स लोकी कानून भी कहते हैं, अयोग्यता अधिनियम लाया जिसके तहत मंदिरों और मस्जिदों के जागीर पर कर लगने लगा। अब धीरे धीरे भारत में आक्रोश की सीमा बढ़ रही है। यह था आपका धार्मिक कारण। अगला जो कारण है वो है सैनिक कारण, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सैनिकों की भागीदारी मुख्य रूप से थी, लीडर के रूप में था, इसीलिए हम उनकी बातों को नहीं छोड़ सकते, ना ही भूल सकते हैं। तो जो अगला कारण होगा वो सैनिक कारण। अब सैनिक है तो भाई जोश में तो है ही है, कूटेंगे है ही इनको। बात क्या था कि जो अंग्रेजों की सेना में जो भारतीय सैनिक आते थे वो 60% अवध और बंगाल के क्षेत्र से होते थे। ये जो अवध के क्षेत्र के होते थे, अवध मतलब जहां भी मैं हूं, मतलब हम लोग हैं, ठीक है, ये जो अवध के क्षेत्र के होते थे तो इसमें ज्यादातर हिंदू और राजपूत रहते थे, तो वो ज्यादा किसी का अनुशासन और किसी की बातों को सुनते नहीं थे। आप जानते ही हैं, लिखते हैं ये लोग राजपूताना, ब्राह्मण, जय रावण, ठीक है, मतलब ये जो ब्राह्मण और ये थे राजपूत थे, ये ज्यादा अनुशासन में नहीं रहते थे। कोई कुछ बोले बेटा ये करो वो करो, क्या करें, क्यों करें, अकड़ शुरू से व्याप्त थी और आज भी व्याप्त है, ऐसा लोग कहते हैं, मैं नहीं कहता हूं। सभी कास्ट के लोग में अकड़ होती है और सभी कास्ट के लोगों में एटीट्यूड बरकरार रहना चाहिए। तो क्या हुआ कि ये जो अवध के लोग आते थे तो ये लोग ज्यादा अनुशासन नहीं मानते थे। यही कारण है कि चार्ल्स नेपियर, ठीक है, चार्ल्स नेपियर ने कमीना जो इंसान है उसने क्या कहा पता है हम लोगों को, उच्च भाड़े, उच्च भारतीय कहा कि हम लोग उच्च भाड़े के सैनिक हैं, भाड़े के हैं हम लोग। तो चार्ल्स नेपियर ने क्या कहा हम लोगों को, अवध वाले क्षेत्रों को, कि ये लोग उच्च नस्ल के भारतीय के भारतीय हैं जो भाड़े के सैनिक हैं। कॉर्नवालिस ने आंग्लीकरण अधिनियम लाया जिसके तहत सैनिकों का वेतन सात रुपए हो गया। इतना सब ठीक था, ठीक चल रहा था। कैनिंग ने समान सेना, सिविल सेना भर्ती अधिनियम लाया। जब कैनिंग ने सिविल सेना भर्ती अधिनियम लाया तो इसके तहत यह कहा गया कि भाई अगर कहीं बाहर भी युद्ध हो तो भारतीय सेना को जाना पड़ेगा, लेकिन जो उनका वेतन है उनका वेतन उतना ही रहेगा, उनके वेतन में किसी प्रकार की बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। और उस समय समुद्र के पार जाना यह धार्मिक संस्कृति के खिलाफ था, जिसको लेकर सैनिकों में बहुत ही ज्यादा क्या हुआ, असंतोष व्याप्त हुआ। और असंतोष का परिणाम आगे बताते हैं। तो पहला क्या है, पहला क्या, अगला कारण। अब इसको पैराग्राफ में लिखते ना तो ग्रंथ हो जाता। भारतीय सैनिकों को चार्ल्स नेपियर ने उच्च जाति के भाड़े के सैनिक कहा। उच्च जाति के भाड़े के सैनिक। एक तो तुम्हारे लिए मर भी रहे हैं और तुम्हें भाड़ा वाला कह रहे हो, ठीक है। कॉर्नवालिस ने आंग्लीकरण नीति लाई जिसके तहत सैनिकों का वेतन सात रुपए कर, कर दिया गया और इन्हें कोई भी उच्च पद नहीं दिया जाएगा। अच्छा, पहले क्या था कि ये जो अंग्रेज थे इन्होंने सेना को दो भागों में बांटा था। एक में क्या था कि उच्च अधिकारी भी अंग्रेज होता था और बाकी सेना भी अंग्रेज होती थी। एक में क्या था, उच्च अधिकारी अंग्रेज होता था और पाँच भारतीय होते थे, एक अंग्रेज होता था, मतलब फाइव इज टू वन का रेशियो होता था। अच्छा था, इसीलिए यह विद्रोह बहुत बड़ा हुआ। तो और जो ये पाँच और वन का रेशियो था कि जब भी कहीं युद्ध होता था तो ये हम लोगों को आगे ठेल देते थे, जब कहीं गोली खानी रहती थी, और वैसे हमें ये कहते थे कि हम एटीट्यूड वाले हैं। तो क्या हुआ कि सैनिकों का जो रेशियो था वो पाँच भारतीय थे, एक अंग्रेज थे, लेकिन किसी भी उच्च पद पर भारतीय नहीं था, सभी उच्च पदों पर अंग्रेज रहते थे। जो कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद फिर पील आयोग का गठन होगा, जिसके तहत इस औसत को टू इज टू वन कर दिया जाएगा। ये मैं आगे बताऊँगा। अगला जो मैंने सैनिक कारण बताया, मैंने बताया कि कैनिंग ने, कैनिंग ने सामान्य सेना भर्ती अधिनियम लाया, जिसके तहत भारतीय सैनिकों को भारत के बाहर भी जाकर युद्ध करना था, परंतु वेतन वही रहेगा। भाई क्यों कोई जाए, क्यों कोई जाए भाई? अरे अगर मुझे सौ रुपए मिल रहा है और मैं अपने प्रयागराज में खुश हूं, मुझसे कहे भाई, मुझसे कोई भाई मैं तुम्हें सौ रुपए दूंगा, तुम जाओ दिल्ली, यार सौ रुपए का तो भाड़ा ही नहीं है, मैं क्यों जाऊंगा, क्यों जाऊंगा भाई? इसकी वजह से सैनिकों में असंतोष व्याप्त हुआ। असंतोष पे असंतोष, असंतोष पे असंतोष, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, आखिर वो तारीख आ ही गई और वो तारीख था 10 जुलाई 1806। वो तो अलग मुद्दा है, वो उतना बड़ा नहीं हुआ, कारण कि जब बक्सर का युद्ध हो रहा था तो उस समय मुनरो की एक सेना की टुकड़ी जाकर मीर कासिम से मिल गई थी, वो अलग चीज है। 10 जुलाई 1806 को क्या हुआ कि वेल्लोर का विद्रोह हो गया। सैनिकों ने किया, सिक्सटी नाइन्थ रेजिमेंट के छावनी के। वो लोग पगड़ी पहनते थे और टीका लगाते थे। अंग्रेजों ने कहा नहीं, तुमको टोपी पहनना है और उस पर पंख लगाना है। तो टोपी पे तो पंख घुसता नहीं, उस पंख को बांधने के लिए एक धागा रहता था ऐसे रबड़ का, और वो जो रहता था वो गाय और सुअर की चर्बी से बना होता था। कर दिए गलती, कारतूस अभी आया नहीं है। आप लोग जो सिर्फ कारण ये ब्राउन बेस और इनफील्ड राइफल मानते नहीं, ये सिर्फ ये कारण पढ़ा के निकल जाना मतलब आपके साथ धोखा और मुझे मेरे प्रोफेशन के साथ धोखा लगेगा। तो पहला जो सैनिक विद्रोह एक वास्तविक रूप से माना गया, उसको हटा दीजिए उस बात को, आ, मीर कासिम वाला, तो वो था 10 जुलाई 1806 का वेल्लोर का विद्रोह, जब लोगों को पगड़ी पहनने से, टीका लगाने से मना कर दिया गया, उसके स्थान पर कहा गया टोपी पहनिए, उस पर पंख लगाइए, चमड़े का फर्रा लगाइए। तो कौन लगाएगा भाई? अरे आज की डेट में लेदर एक फैशन है, रईस लोग पहनते हैं लेदर की जैकेट, लेदर की कैप, वो अलग मुद्दा है। पर कभी आप मंदिर में चमड़े का जूता पहन के जाते हैं क्या, या चमड़े का बेल्ट पहन के जाते हैं, बाहर उतार के जाते हैं? अगर आप जाते हैं तो भाई आपका भगवान से डायरेक्ट संपर्क होगा, हम लोग तो नहीं जाते। तो मतलब क्या, अब ये क्या कर रहे हैं कि सैनिकों को तो आहत कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ सैनिकों के धर्म को भी आहत कर रहे हैं। तो जो आया, और वेल्लोर का विद्रोह, ये भी याद रखिएगा, ये पूर्ण रूप से सैनिक विद्रोह था। अठारह सौ सत्तावन पूर्ण रूप से सैनिक विद्रोह नहीं था, इसमें कई लोगों की भागीदारी थी, लेकिन जो वेल्लोर का विद्रोह था ये पूर्ण रूप से सैनिक विद्रोह था। दोस्तों कभी आपसे पूछा गया कि निम्न में से वह कौन सा सैनिक विद्रोह है जो पूर्ण रूप से सैनिक विद्रोह रहा, तो 10 जुलाई 1806 वेल्लोर का विद्रोह। तो क्या हुआ, 10 जुलाई 1806 को वेल्लोर के सिक्सटी नाइन्थ रेजिमेंट या छावनी के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया, जो कि सर्वप्रथम सैनिक विद्रोह था। इनको अभी आँख नहीं खुली अंग्रेज़ों की। विनाश काले विपरीत बुद्धि। 1824 में क्या हुआ? इन सबको गोली मार दी गई थी दोस्तों। इन्होंने जिन्होंने विद्रोह किया था, सबको गोली मार दी गई थी। ठीक है। 1824 में क्या हुआ कि लॉर्ड एमरेस्ट के शासन काल में बर्मा का युद्ध हुआ। भारतीयों को बर्मा जाने के लिए कहा गया, म्यांमार, ठीक है, बर्मा। उन्होंने कहा हम नहीं जाएँगे, हम उस वेतन में नहीं जाएँगे, पहली बात, और दूसरी बात हम वहाँ जाएँगे ही नहीं। क्यों नहीं जाओगे भाई? क्यों नहीं जाओगे? हम नहीं जाएँगे, मेरी मर्ज़ी। क्यों? क्योंकि हमारे में ऐसे धर्म में कहा जाता है कि जब हम कभी किसी दूसरे देश जाते हैं तो हम अपनी संस्कृति और अपनी सभ्यता को भूल जाते हैं। ठीक है, अब मैं क्या बताऊँ अपनी कहानी यहाँ पर, ठीक है, भूल जाते हैं। आप अपने बाबा के साथ बैठिए, ठीक है, अपने बाबा के साथ बैठिए, दादाजी के साथ बैठिए, उनसे कहिए कि हमको विदेश जाना है, तो अगर दादाजी मॉडर्न जमाने के यो यो टाइप के तो भेज देंगे, पर अगर वाकई में गाँव से बिलोंग करते हैं तो पता है क्या कहेंगे, ए बेटवा आप यहीं खेती कर लो, विदेश मत जाओ। क्यों? क्योंकि हम अपनी संस्कृति को भूल जाते हैं। तो भाई उन्होंने मना कर दिया, और जो मना किए वो फोर्टी सेवेंथ रेजिमेंट के सैनिक थे, सैंतालीसवीं छावनी के। एमरस्ट ने क्या किया, सभी की सभी को गोली मरवा दी। अब भाई यार मान लीजिए हमारा टीचर का ग्रुप है और हमारे किसी टीचर को किसी स्टूडेंट ने मारा, भगवान न करे ऐसा कभी दुनिया में किसी को देखना मिले, किसी ने मारा तो हम लोग शांत रहेंगे क्या? देर पटक धर पटक कर देंगे। भाई आपके बाकी भाई सैनिक मारे जा रहे हैं तो आप क्या असंतोष नहीं जगेगा? तो फिर अगली गलती जो हुई वो हुआ, अगला जो विद्रोह हुआ सैनिक का 1824 में एमरस्ट के शासनकाल में सैंतालीसवीं छावनी के सैनिकों ने विद्रोह किया। इसके बाद क्या हुआ, अगला जो सैनिक विद्रोह हुआ वो 1844 में बंगाल के बैरकपुर में हुआ, जहाँ पर चौसठवीं छावनी के सैनिकों ने विद्रोह किया। क्यों? वेतन भत्ते को लेकर कि भाई हम भी तो उसी हिसाब से मेहनत करते हैं, आप हमारे भी वेतन भत्ते बढ़ाइए। तो अगला जो विद्रोह हुआ, मैं क्रम से बता दे रहा हूं, अगला जो विद्रोह हुआ वो 1844 में बंगाल के बैरकपुर में चौसठवीं छावनी के सैनिकों ने वेतन भत्ते को लेके किया। इसके बाद लगातार होते गए विद्रोह, ठीक है। अठारह में बाईसवीं छावनी की पैदल टुकड़ी, 1850 में छाछठवीं छावनी की पैदल टुकड़ी। और अठारह में अड़तीसवीं छावनी की पैदल टुकड़ी ने विद्रोह कर दिया। छोटा छोटा विद्रोह चलता रहा, सभी अंग्रेज़ इसका दमन करते रहे। ये ऐसे दमन होता रहा और बाकी लोगों में गुस्सा पैदा करता रहा। इसी में एक चीज़ और अंग्रेज़ों ने कर दिया और बड़ा गंदा काम कर दिया। उन्होंने क्या किया, अठारह में डाक पर अधिनियम लाया, डाक पर अधिनियम लाया जिसके तहत सैनिकों के लिए निःशुल्क डाक सेवा को समाप्त कर दिया। मतलब जो पहले तो टेली फ़ोन था नहीं, तो जो ये जो मतलब सैनिक थे जो अपने घर पे भाई बाहर ड्यूटी कर रहे हैं, पहले चिट्ठी भेजते थे, ठीक है, नहीं तो आपको पता होगा कि अगर आप लोग थोड़ा सा मतलब पुराने होंगे तो तार आता था, टेलीग्राम जिसे कहते थे, तार आता था। तो क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया कि डाक पर अधिनियम लगाया कि अब किसी भी सैनिक को चिट्ठी भेजनी है तो उस पर दो पैसे का टिकट लगेगा। यार एक तो सात रुपया दे रहे हो, उसी में हम इतना क्या करेंगे हम। धीरे धीरे ये आक्रोश बढ़ता हुआ चरम सीमा तक पहुँच गया। उसी में अंग्रेज़ों ने सबसे बड़ी गलती कर दी दिसंबर 1856 को। दिसंबर 1856 को उन्होंने अपनी सेना में एक नए राइफल को लाया।
ब्राउन बेस की जगह उन्होंने एनफील्ड राइफल लाया। और एनफील्ड राइफल में ये अफवाह उड़ी कि इस पे गाय और सुअर की चर्बी लगी है। और इस अफवाह को अंग्रेज़ के जो गुप्त सचिव लोग थे, उन्होंने ही सही कर दिया। तो क्या हुआ कि ये इतने जो अभी तक मैं आपको कारण बता रहा हूँ, देखिए सब आसपास है, ये भी तात्कालिक कारण में आ रहे हैं, लेकिन जो मुख्य कारण था, लेकिन जो मुख्य कारण था, लोग कहते हैं ना भाई आग में घी का काम कर रहे हो, लेकिन जो मुख्य कारण था वो था दिसंबर 1856 में ब्राउन बेस की जगह एनफील्ड राइफल लाना, जिसमें क्या है कि जो गुप्त सचिव अंग्रेज़ों के थे केई और स्मिथ, इन्होंने खुद कहा कि इस पे गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है और जिसका ये मतलब परीक्षण होने वाला था, और वो परीक्षण कहाँ होने वाला था, दमदम में, अंबाला और सियालकोट में। और इस खास बात क्या थी कि इसका जो एनफील्ड राइफल का कारतूस था उसको ऐसे दांत से खींचकर भर के पंप करके गोली मारनी थी, ठीक है। तो मुद्दा ये हुआ कि धार्मिक का इतने जो कारण हम आपको बता रहे हैं, देखिए शुरू से देखिए, यहाँ से तो कारण से धीरे धीरे लोगों में असंतोष व्याप्त था, ठीक। अब ये लोग एक नहीं हो पा रहे थे। जैसे एक होने का मतलब क्या है कि जैसे अभी आप लोगों के लिए रोजगार के लिए चलाया गया मुद्दा, तो सभी उस संस्था वाले एक हुए। अब ये कोई अकेले चलाता तो वो कैसे हो पाता, उतना सक्सेस नहीं हो पाते। सब एक हुए तो उसका रिजल्ट मिलने लगा। जो ये सब धीरे धीरे क्या है, सभी वर्गों के लोग क्या थे, कुछ ना किसी मुद्दे से आहत थे। और इसी में क्या हुआ कि सैनिक मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा बना कि दिसंबर 1856 में, समझिएगा, दिसंबर 1856 में ब्राउन बेस की जगह एनफील्ड राइफल लाना, एनफील्ड राइफल लाना जिसके कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी लगी थी। और इस बात की पुष्टि केई और स्मिथ ने किया, और स्मिथ ने किया, जो कि खुद अंग्रेज थे, अंग्रेज के गुप्त सचिव थे। और एक बात और बता देता हूं आपको अपनी तरफ से कि ये जो एनफील्ड राइफल था, एनफील्ड राइफल, इसका जो परीक्षण होने वाला था, तो इसका परीक्षण दमदम, अंबाला और सियालकोट में होने वाला था, और सियालकोट में होने वाला था। तो आपसे पूछ सकता है कि एनफील्ड राइफल का परीक्षण शुरू में किन किन जगहों पर होने वाला था, तो वो था दमदम, अंबाला और सियालकोट। तो भाई आप अभी तक हमको क्या कहते हैं, पहले हमारे राज्यों का भी लेकिए, गोधड़प नीति को की आपने लाया, उसके बाद आपने इनाम कमीशन लाया, हमको हमारी जमीन से अलग किया, मुगल बादशाह को तो उनके घर से अलग कर दिए, कहे जाओ कुतुब मीनार पे बैठो, ठीक है। उसके बाद आप फिर इतना से मन नहीं माना, आप क्या किए, ईसाई धर्म का प्रचार किए। आप ही के लोग कह रहे हैं कि हम इसलिए इस पर शासन कर रहे हैं ताकि हम सबको ईसाई धर्म में बना दें। और उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या किया, क्या कहते हैं, सामान्य सैनिक अधिनियम लाया कि भाई जिसके तहत हम कहीं भी रहे हमारी सैलरी सात रुपया रहेगी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, आपने ये ला दिया आंग्लीकरण नीति कि भाई भारतीय सैनिक कभी उच्च पद पर नहीं रहेंगे। आपने हमारा औसत पांच रखा, अपना औसत एक रखा, गोली खानी हो हम खाएं, कहीं जाना हो हम जाएं, लेकिन हमें उच्च पद मिलेगा नहीं। और उसके बाद हम तब भी संतोष किए बैठे थे, संतोष किए बैठे थे, तो आपने कहा लो अब दांत से गाय और सुअर की चर्बी खाओ। ये कैसे हो सकता है, गाय हमारे लिए पूजनीय है और हमारे मुस्लिम भाई सुअर से नफरत करते हैं। तो इन सभी कारणों में जो तात्कालिक कारण बना वो तात्कालिक कारण यही था, दिसंबर 1856 में ब्राउन बेस की जगह एनफील्ड राइफल लाना। और इसकी पुष्टि नहीं, पहले ये एक अफवाह के रूप में था, पुष्टि खुद अंग्रेज के गुप्त सचिव ने किया, केई और स्मिथ ने कर दिया। और इसके बाद फिर बैठक होने लगी और फिर प्रारूप बनाने, बनाया जाने लगा लाल किले में। और किस विद्रोह को अंजाम दिया गया, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। ये आप समझिए कि अगर एक लाइन बताकर विद्रोह की शुरुआत करना तो ये आपके साथ नाइंसाफी थी, और मेरे तो खुद के साथ मैं रात भर सो नहीं पाता, ठीक है, मैं खुद चाहता हूं कि आपको कितना दे दूं। तो ये था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण। और अगली क्लास में मिलेंगे तो फिर विद्रोह का प्रारूप कहां पर किसने नेतृत्व किया, क्या क्या था वो बताएंगे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसके असफलता का कारण क्या था, उसके साथ फिर मैं आपको बताऊंगा कि किसने कौन सी बातें कही, किसने कौन सी पुस्तकें लिखी। और फिर से मैं आपसे एक ही बात कहता हूं दोस्तों, अब मत इंतजार करिए किसी चीज का, पढ़ने पे लग जाइए, चाहे जहां पढ़िए, मैं हमेशा ये बात कहूंगा, पढ़ने पे लग जाइए, समझने पे। और ये मत सोचिए कि हम ऐसे रट लेंगे तो काम हो जाएगा, नहीं, सवाल पूछने के तरीके, सवाल पूछने के लेवल को बहुत ही ज्यादा बदल दिया गया है। पढ़ना नहीं, पढ़ता तो तोता भी है, ठीक है, पढ़ता तो तोता भी है, तोता को भी जो रटा देंगे वही बोलेगा क्यों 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 करके, नहीं, इंसान है, समझिए।
पढ़ना है तो किसी भी किताब को मार्केट से उठा के पढ़ लीजिए, लेकिन मैं इस बात का दावा करता हूं कि मेरे नोट्स में अगर एक किताब की चीजें मिल गई तो आप जो कहेंगे मैं हार जाऊंगा। और ये जानते हैं जो लोग मुझसे पढ़ रहे हैं। यहां पर चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह किताबों का संग्रहण करके आपके सामने लाया जाता है। तो आपसे फिर से कह रहा हूं, पढ़िए मत, चीजों को समझिए और इसको रिवाइज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। हमारी अगली मुलाकात बहुत जल्दी होगी। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, टेंशन फ्री रहिए, पढ़ते रहिए, क्योंकि चाणक्य ने कहा है कि इस संसार में केवल एक ही व्यक्ति की पूजा होती है और वो ज्ञानी व्यक्ति है, चाहे वो यहां रहे या वो कहीं और रहे। तो ज्ञानी बनिए, ठीक है। एग्जाम तो आ ही गया है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।